Good morning students, welcome to our channel Knowledge Oriented. कैसे हैं आप सब? I hope सब हैप्पी और हेल्दी होंगे और हमारी वीडियो देख रहे होंगे। आज हम सर्वनाम के चौथे भेद यानी कि संबंधवाचक सर्वनाम के बारे में जानेंगे। संबंधवाचक सर्वनाम को हम इंग्लिश में Relative Pronoun कहते हैं। रिलेटिव का मतलब होता है वो वर्ड्स जो कि सेंटेंसेस के बीच में लग के उन दो सेंटेंसेस का रिलेशन बताए। संबंध का मतलब ही होता है रिलेशन, यानी कि संबंध बताना, रिलेशन बताना। अब हम ये जानते हैं कि संबंधवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं। तो संबंधवाचक सर्वनाम में वो सर्वनाम शब्द आते हैं जो दो वाक्यों के बीच में जुड़ते हैं और उन दो वाक्यों का संबंध बताते हैं, अर्थात उनका सौंदर्य बढ़ाते हैं। तो हम ये सबसे पहला पॉइंट लिख सकते हैं कि संबंधवाचक सर्वनाम वो शब्द होते हैं जो दो वाक्यों को जोड़ते हो, दो वाक्यों को जोड़ते हो। हम ये भी दूसरा पॉइंट हम ये भी कह सकते हैं कि सर्वनाम संबंधवाचक सर्वनाम वो सर्वनाम शब्द होते हैं जो दूसरे सर्वनाम शब्द का संबंध ज्ञात करवाएं, संबंध बताएं। संबंधवाचक सर्वनाम में दो सर्वनाम के शब्द आते हैं और दोनों शब्द एक दूसरे पे निर्भर करते हैं, निर्भर करते हैं। ठीक है, हम अगर ये सोचे कि हम एक शब्द यूज कर लेते हैं दूसरा शब्द नहीं करेंगे तो हम वाक्य का अर्थ समझ नहीं पाएंगे। वो दोनों शब्द मिलकर वाक्यों के बीच में प्रयोग होते हैं तभी हम उस वाक्य का संबंध जान पाते हैं और उसका अर्थ समझ पाते हैं। तो उन दोनों शब्दों का प्रयोग करना अति आवश्यक है। तो अब आगे हम डेफिनेशन देखते हैं कि संबंधवाचक सर्वनाम अच्छे से होता क्या है। जिन सर्वनाम शब्दों का दूसरे सर्वनाम शब्दों से, जिन सर्वनाम शब्दों का दूसरे सर्वनाम शब्दों से संबंध ज्ञात हो, यानी कि एक दूसरे के बीच में जब वो दोनों जुड़े तो उनके बीच में संबंध डेवलप हो, होना चाहिए या संबंध का बोध होना चाहिए। या हम ये भी कह सकते हैं कि वो शब्द जो दो वाक्यों को जोड़ते हो उन्हें हम संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, उन्हें हम संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। संबंध का मतलब होता है रिलेशन, रिलेशन का मतलब होता है फैमिली। फैमिली के साथ आप जुड़ते हैं ना, तभी तो आप अपना रिलेशन डेवलप कर पाते हैं। तो वैसे ही इन दो शब्दों को हमें वाक्यों के बीच में जोड़ना पड़ेगा, तभी हम वाक्यों का अर्थ समझ पाएंगे। तो एग्जाम्पल हम कह सकते हैं कि उदाहरण में संबंधवाचक सर्वनाम के क्या होगा, जैसे जो, सो। उदाहरण में हम यहाँ लिखते हैं जो, सो, जिसकी, उसकी। जैसे कि हम बोलते हैं ना, जो बोगे वो ही पाओगे, जो बोगे वही पाओगे। तो ये जो, वही, जिसकी, उसकी, जो, सो, इन दोनों शब्दों को हमें साथ में लिखना पड़ेगा और वाक्यों के बीच में प्रयोग करके वाक्यों को जोड़ना होगा, तभी हम उस वाक्य का अर्थ समझ पाएंगे। आगे हम कुछ उदाहरण देखते हैं। उदाहरण है, जो देता है सो लेता है, यानी कि जो आपको कुछ देगा तो वो वापस आपसे लेगा भी। तो इसमें संबंधवाचक सर्वनाम है जो और सो। जो सोवत है सो खोवत है, इसमें संबंधवाचक सर्वनाम है जो और सो, यानी कि जो हमेशा सोता रहता है वो कभी भी अपने लक्ष्य की प्राप्ति नहीं कर पाता। तो अगर हम ये बोले कि मैं सिर्फ जो यूज करूं और सो का प्रयोग ना करूं, तो क्या मुझे ये इस वाक्य का अर्थ समझ में आएगा? नहीं, बिल्कुल नहीं आएगा। हमें इन दोनों वाक शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करना पड़ेगा, तभी हम वाक्य का अर्थ समझ पाएंगे। नेक्स्ट उदाहरण है हमारा, जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी कि जो ज्यादा पावरफुल होता है उसी का इन्फ्लुएंस सब जगह पे होता है। तो इसमें जिसकी और उसकी, इन दोनों शब्दों ने इन दो वाक्यों को जोड़ा है और इस वाक्य, इस पूरे वाक्य का सौंदर्य बढ़ाया है। ठीक है, जैसा करोगे वैसा भरोगे, यानी कि जिस तरीके से आप कार्य करेंगे या जो कार्य करेंगे वैसा ही आपको फल मिलेगा। जैसा आप देखिए, जैसे मैंने आपको समझाया तो इसमें जैसा और वैसा का प्रयोग किया, जैसा और वैसा का प्रयोग किया ना, तो ये जैसा वैसा भी क्या है, संबंधवाचक सर्वनाम है। संबंधवाचक सर्वनाम, इसमें भी जैसा और वैसा क्या है, संबंधवाचक सर्वनाम है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट भेद है हमारा प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम को हम इंग्लिश में Interrogative Pronoun कहते हैं। इंटेरोगेटिव मतलब प्रश्न पूछना, कुछ पूछना आपसे कि क्या आपको समझ में आया, तो ये क्या शब्द क्या है, ये कौन सा सर्वनाम होगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम। क्या आप हमारी वीडियो देखते हैं, तो ये मैं आपसे क्वेश्चन कर रही हूँ, प्रश्न पूछ रही हूँ। तो वो शब्द जिन्हें पढ़ के हमें प्रश्न का बोध होता हो या जब हम आपसे सवाल पूछते हो तो उन शब्द को हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे क्या क्या आप हमारी वीडियो देख रहे हैं, मेरे घर कल कौन आएगा, मेरे घर कल कौन आएगा, तो ये क्या, कौन, क्यों, ये सारे शब्द क्या हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम है। और ये क्यों प्रश्नवाचक सर्वनाम है, क्योंकि इन शब्दों को पढ़ के प्रश्न का बोध होता है, प्रश्न का बोध होता है, प्रश्न का बोध होता है तथा इन सारे शब्दों का प्रयोग करके हम किसी से सवाल पूछ रहे हैं, सवाल पूछ रहे हैं, इसीलिए इसे हमने प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा है। अब हम इसका डेफिनेशन देखते हैं। जिन सर्वनाम शब्द से प्रश्न का बोध हो, यानी कि क्वेश्चन का बोध हो, अर्थात जो सर्वनाम शब्द सवाल पूछने के लिए प्रयोग प्रयुक्त हो, यानी कि जब हम शब्द सवाल पूछने के लिए प्रयोग करें तो उन शब्दों को, उन सर्वनाम शब्दों को हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। क्लियर हुआ? अब हम कुछ उदाहरण देखते हैं। उदाहरण में है, टोकरी में क्या रखा है, तो ये क्या, कौन सा सर्वनाम शब्द है? प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्द है, क्योंकि इसमें कोई उससे सवाल पूछ रहा है कि ये टोकरी में क्या रखा है। बाहर कौन खड़ा है, ये भी एक सवाल पूछ रहा पूछा जा रहा है कि जो बाहर है वो कौन खड़ा है, तो ये कौन भी क्या होगा? प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा। क्या तुम खा रहे हो, तो इसमें भी क्या क्या होगा? प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा। इसमें सवाल पूछा जा रहा है, इसीलिए क्या, कौन, क्या, ये सारे प्रश्नवाचक सर्वनाम हैं। अब चौथा हमारा उदाहरण है, आपने अपना गृह कार्य क्यों नहीं किया। इसमें जो अध्यापिका है वो बच्चे से पूछ रही है कि सवाल पूछ रही है, सवाल सवाल जब पूछे जाएं और सवाल पूछने के वक्त जो शब्द का प्रयोग किया जाए उन शब्दों को हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो इसमें क्यों क्या होगा? प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा। I think इतना क्लियर है आपको। नेक्स्ट भेद देखते हैं, निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक सर्वनाम को हम लोग इंग्लिश में Reflexive Pronoun कहते हैं। निज का अर्थ होता है अपना, यानी कि जब हम अपनी बात करें, किसी का ना बात करें, अपनी बात करें। निज, निज का अर्थ ही होता है hindi में अपना, और वाचक का अर्थ होता है बोध कराना। ठीक है, अपना वो शब्द जो कि अपना बोध कराए। जब हम अपने लिए कुछ अपनी चीज बताने के लिए, अपने बारे में कुछ बताने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उनको हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जब हम अपनी बातें बताने के लिए, अपने बारे में, सबसे इम्पोर्टेंट है अपने बारे में, अपने बारे में बताते वक्त जब हम शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उन शब्दों को हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, निज का अर्थ होता है अपना, निज का अर्थ है अपना और वाचक का अर्थ है बोध कराने वाले शब्द, अर्थात निजवाचक का अर्थ हुआ अपनेपन का बोध कराना। यानी कि जब हम अपने बारे में बात करते हैं, my self, हम अपने बारे में बात करते हैं, अपना मतलब my self, ठीक है। जब हम अपने बारे में बात करें तब हम निजवाचक सर्वनाम का के शब्दों का प्रयोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कर्ता के साथ अपनेपन का ज्ञान कराने के लिए किया जाए उन्हें निजवाचक सर्वनाम शब्द कहते हैं। कर्ता के साथ प्रयोग करते हैं, पर पुरुषवाचक में जब हम आप यूज करते हैं, अब आप कह सकते हैं कि आप तो हम पुरुषवाचक में भी यूज करते हैं, तो इसमें डिफरेंस, निजवाचक और पुरुषवाचक में डिफरेंस क्या हुआ? पुरुषवाचक में जब हम आप का प्रयोग करते हैं तो ये आप उस वाक्य में कर्ता होता है, और निजवाचक में जब हम आप का प्रयोग करते हैं तो ये आप कर्ता के साथ जुड़ा होता है, ठीक है। यही डिफरेंस है निजवाचक में और पुरुषवाचक में। पुरुषवाचक में आप कर्ता होता है और निजवाचक में आप कर्ता के साथ जुड़ा होता है। यहाँ पे लिखा है ना, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कर्ता के साथ कर्ता के साथ जुड़ के जब वो अपनेपन का ज्ञान कराएं, अपनेपन की बात करें, तब उन शब्दों को हम निजवाचक कहते हैं। पर पुरुषवाचक में आप कर्ता होता है। जैसे आप कहाँ जा रहे हैं, आप कल स्कूल क्यों नहीं आए, तो ये इसमें आप क्या हो जाएगा, पुरुषवाचक हो जाएगा, क्योंकि ये आप जो है ये कर्ता है, ये काम करने वाले हैं, ठीक है। और निजवाचक में आप कर्ता के साथ जुड़ के अपनापन का ज्ञान करवाते हैं, इसीलिए हम इन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। अब कुछ उदाहरण देख लेते हैं। ईश्वर भी उन्हीं को देता है जो अपनी आप अपनी मदद अपने आप करते हैं, यानी कि ईश्वर भी उन्हीं को देता है जो अपनी मदद अपने आप करते हैं। तो इसमें अपने आप क्या हो जाएगा, निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा, क्योंकि इन दो शब्दों का प्रयोग हमने अपनेपन का ज्ञान कराने के लिए किया है। यानी कि इन दो शब्दों का जब हम यूज कर रहे हैं, जब इसको पढ़ रहे हैं, तो हमें पता चल रहा है कि ये अपना अपने बारे में हम बात कर रहे हैं, किसी और के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। ईश्वर उन्हीं को देता है जो अपनी मदद अपने आप करते हैं। नेक्स्ट है मनुष्य को अपने आप, इसमें भी अपनेपन का ज्ञान हो रहा है, अपनेपन का ज्ञान हो रहा है, यानी कि जब वो शब्द जो अपने बारे में बताया जाए या हम सिर्फ अपने लिए यूज करते हैं, दूसरों के लिए नहीं, ना second person के लिए ना third person के लिए, अपने लिए यूज करते हैं, तो उन शब्दों को हम निजवाचक कहते हैं। यहाँ पे अपने बारे में ही बात करी जा रही है कि जो व्यक्ति अपने आप पर तथा अपनी मेहनत पर विश्वास करता हो, वह व्यक्ति हमेशा सफल रहता है और हमेशा अपने लक्ष्यों की प्राप्ति कर पाता है। तो यहाँ पे अपने आप और यहाँ इस वाले वाक्य में भी अपने आप क्या है, ये दोनों जो शब्द हैं ये क्या है, निजवाचक सर्वनाम के उदाहरण है, निजवाचक सर्वनाम के उदाहरण है। ठीक है, इतना आपको समझ में आया। अगर इस पूरे वीडियो में आपको कहीं भी कोई डाउट हो तो प्लीज आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके डाउट को जल्द से जल्द आपके डाउट का सोल्यूशन बता पाएं। और आ, मैं यही आपको एक सजेशन दूंगी कि जितना भी चीजें मैंने यहाँ पर प्रॉपर डेफिनेशन में नहीं लिखी है कि बहुत बड़े बड़े डेफिनेशन है कि आपको लर्न करना हो या रट्टा मारना हो, ग्रामर हम रट्टा मार के नहीं समझ सकते या लर्न नहीं कर सकते। तो जितनी भी चीजें मैंने इसमें लिखी है बहुत कंसाइज लिखी है, बहुत छोटा लिखा है और मतलब प्रॉपर पॉइंट्स बना के लिखे हैं। तो आप चाहें तो इसको नोट डाउन कर सकते हैं, इसके नोट्स बना सकते हैं ताकि आपके पास प्रॉपर नोट्स रहे और आपको कभी भी आप कभी भूल जाए, आपको रिविजन करना हो तो आप अपने नोट्स निकाल के रिवाइज कर सकें। तो बेहतर यही होगा कि ये सारी चीजों को आप अच्छे से कहीं नोट डाउन कर लीजिए, तो आप ही के लिए बेनिफिशियल होगा। ठीक है, आप ऐसे ही हमारी वीडियो को सपोर्ट करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट करते रहिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.